Hello my YouTube family, welcome to another DIY videos. तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। और हाँ, मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कुछ नया सीखते हैं।
यहाँ मैंने कपड़े का खाली डब्बा ले लिया है, जिसके ऊपर के प्लास्टिक को मैंने रिमूव कर दिया है और ये इस तरीके का है। यहाँ पर मैंने wall putty ले लिया है और उसमें थोड़ा पानी मिला के उसे अच्छे से घोल बन तैयार कर लिया है। इसमें थोड़ा फेविकोल भी ऐड कर लिया है। उसे अच्छे तरीके से मिला करके उसमें थोड़ा पानी डाल के उसे गीला वाला पेस्ट थोड़ा बना लिया है मैंने।
अब यहाँ putty को अच्छे से फेंट लेती हूँ ताकि उसमें लम्स ना आ जाए। और फेंटने के बाद जो मैंने कपड़े का डब्बा लिया है उसमें अच्छे से से स्प्रेड कर लेती हूँ चारों तरफ। तो यहाँ पे मैंने पैलेट नाइफ़ लिया है और उसके हेल्प से इसे पूरे कपड़े के डब्बे में अच्छे से स्प्रेड कर लेती हूँ बराबर से, और उसे बराबर भी कर लेती हूँ।
कभी-कभी हम कुछ चीज़ें इमेजिन करते हैं और इन चीज़ों को craft में बनाने की कोशिश करते हैं, तो वो चीज़ें कभी-कभी काफ़ी अच्छी बन जाती हैं और कभी-कभी कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हो जाते हैं। तो इस तरह से मैं चारों तरफ से इसे अच्छे से हिला करके बराबर लेवल में कर लेती हूँ, जो कि अभी ये गीला ही है तो ये फटाफट अच्छे से हो भी जाता है। यहाँ पर मैं मेरे कुछ ड्राई फ्लावर्स पड़े हुए थे जिसे मैंने फेंका नहीं था, तो उन ड्राई फ्लावर्स को इसके ऊपर से इस तरीके से प्रेस कर लेती हूँ। थोड़े देर के लिए इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देती हूँ, तो थोड़ा ये हाफ ड्राई हो जाता है, जिसकी वजह से हम फ्लावर्स इजीली डालते हैं तो ये अच्छे से उस शेप में नीचे प्रिंट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा था कि मैंने थोड़ा गीला में ही डाल दिया था, तो बहुत सारे putty जो है ये फ्लावर्स के साथ ही चिपक जा रहे थे और वहाँ पे स्पेस काफ़ी खाली हो जा रहा था, तो थोड़ा सा तो बिगड़ गया था मेरा जो भी मैं बना रही थी। फिर भी मैंने इसे बाद में करेक्ट कर लिया और इस तरह से लीव्स वगैरह के इमेजेस भी मैंने इसमें लगाए, इस तरह से चिपकाया और फिर उसके इमेज बन जाने के बाद उसे निकाल लिया। इसी तरह से पूरे इस बोर्ड के ऊपर पूरे इसी तरह से फ्लावर्स को चिपका के और वापस से उसका प्रिंट बना लिया। एक दिन मुझे ये लगा सूखने में, अच्छे से सूख गया। उसके बाद फिर मैंने सोचा इसके ऊपर कलर डालते हैं, तो यहाँ मैंने एक्रेलिक कलर लिया है और रेड कलर लिया है। उसमें ज़्यादा पानी यूज़ किया है और कम कलर। तो इससे क्या हो रहा था कि थोड़ा-थोड़ा मैं ऊपर से स्प्रेड कर रही थी तो वो पूरा फैल जा रहा था और एक अच्छा सा कलर दे दे रहा था। मुझे लग तो रहा था कि मेरा ये ख़राब हो चुका है ऑलरेडी, क्योंकि मैंने थोड़ा गीले में ही ड्राई फ्लावर्स को इधर चिपका दिया था, जिसकी वजह से कि ज़्यादा ज़्यादा wall putty उसमें चिपक जा रहा था। बट जब इसे कलर करती जा रही थी तो मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ तो करेक्ट हो सकता है। तो इसी तरह से मैंने धीरे धीरे सारे फ्लावर्स को कलर करने स्टार्ट कर दिए और वाटर थोड़ा ज़्यादा इसमें डाला और इस तरह से ये पूरा कलर होके रेडी हो गया। जिस तरह से फ्लावर्स को मैंने कलर करा, उसी तरह मैंने स्टिक को कलर किया, लेकिन इसमें भी एक ग्लिच आ गया कि मैंने वाटर ज़्यादा यूज़ कर दिया और कलर मेरा स्प्रेड हो गया और नीचे की तरफ वो बह के आ गया, तो इसकी वजह से पूरी पेंटिंग मेरी ख़राब हो गई थी। लेकिन फिर भी हम आर्टिस्ट हैं और हम जानते हैं कि किस तरह से हम उसे करेक्ट कर सकते हैं। तो बहुत बड़ी आर्टिस्ट तो नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश किया कि मैं इसको करेक्ट कर दूँ। तो फिर वहाँ पर ग्रीन कलर से मैंने उसके स्टिक बना दिए फ्लावर्स के, जहाँ जहाँ कलर स्प्रेड हो गए थे और नीचे की तरफ कलर जो स्प्रेड हो गया था उसमें मैंने ग्रीन कलर अप्लाई कर दिया और इस तरह से वो पूरे फ्लावर्स और स्टेम्स को मैंने बना लिया। जब ये बन गया तभी मुझे पता चला कि नहीं आ, हम बिगड़ी हुई चीज़ों को भी अच्छे से बना सकते हैं। तो ये बिगड़े हुए पेंटिंग को मैंने कुछ इस तरीके से तैयार किया और ये हमारा बन के रेडी हो गया।
तो जब मैंने इससे कंप्लीट कर लिया कलर करके तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा था। I hope मेरी ये पेंटिंग आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए फिर फ्लावर रेडी होने के बाद देखते हैं कि ये कैसा लगता है। तो ये रहा इसका फाइनल लुक। तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में वापस से मिलेंगे इसी एनर्जी के साथ। Till then bye.